दोस्तों आज हम Soul land की न्यू एपिसोड 241 की नॉवल को डिटेल में एक्सप्लेन करने वाले हैं, इस वजह से आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों एक और बात, इस वीडियो में मैं सिर्फ इसका पार्ट 1 ही एक्सप्लेन करूंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और दूसरे पार्ट को बाद में एक्सप्लेन कर दूंगा। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि Tang hao golden crocodile को हराने के बाद अपने बेटे और वहां की सभी लोगों को लेकर टियांडो कैंप में वापस लौट आया था। दोस्तों एक और बात, स्टूडियो वालों ने एपिसोड में कुछ चेंज किया है क्योंकि आपने सभी देखा होगा कि लास्ट एपिसोड में ग्रैंड मास्टर सुबैंग को बचाते समय बहुत ही ज्यादा घायल हुए थे, मगर नॉवल में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है और साथ ही स्टूडियो वालों ने कुछ कुछ सीन को इस एपिसोड में ऐड किया है, इसीलिए मैं नॉवल में क्या लिखा है उसी के बारे में ही आज आपको बताने वाला हूँ। वीडियो शुरू होते ही हम सबसे पहले देखते हैं एम्परर सुबैंग को। इसे देखते ही टैंशन उससे कहता है, एम्परर चलिए मैं आपको मेरे पापा और अंकल को दिखाता हूँ। जिसके साथ ही टैंशन अपने अंकल टांगशियो के बारे में बताने लगता है और कहता है कि यह मेरी अंकल है और ये क्लियर स्काई स्कूल के मास्टर है। ये सुनते ही सुबैंग टांगशियो के सामने सर झुकाकर उसे रिस्पेक्ट देता है और उनको बैठने के लिए कहता है। इसके बाद हम देखते हैं सभी लोग बैठ जाते हैं, जिसके साथ ही मार्शल जलांग एम्परर सुबैंग से मारे हुए सोल्जर और घायल हुए सोल्जर कुल मिलाकर 1 लाख के करीब बताता है। ये सुनकर एम्परर सुबैंग काफी ज्यादा दुखी हो जाता है और उसकी साथ ही सभी से माफी मांगता है और कहता है कि यह सब मेरी ही गलती है, मुझे माफ कर दीजिए। जिसके बाद हम देखते हैं कि यह लोग आगे की लड़ाई के बारे में डिस्कस करना शुरू कर देते हैं और सुबैंग सभी को बताता है, हुहन हॉल की इन सभी सोल मास्टर के बाद अगर क्वीन डोलू यहाँ पर आ जाता है तो वह हमारे लिए बहुत बड़ा खतरा हो सकता है और उनसे निपटना मुश्किल हो जाएगा। इस पर टांगशियो बताते हैं कि उसको मुझ पर छोड़ दो। जिसके साथ ही टैंशन कहता है, अगर आप जेली गेट को तोड़ना चाहती हो तो इसके लिए हमें सिर्फ एक ही रास्ता है। ये सुनकर एम्परर सुबैंग उससे पूछता है कि आखिर वह कौन सा रास्ता है, जिस पर टैंशन बताता है कि यह एक सीक्रेट है और ये बात सिर्फ हम लोग के बीच में ही होना चाहिए। जिस पर एम्परर सुबैंग सभी को बाहर जाने के लिए कहता है, जिसके साथ ही हम देखते हैं सभी लोग टेंट से बाहर जाना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे ही Tang hao और टांगशियो बाहर जाने ही वाले थे, तभी टैंशन उन्हें रोक लेता है और उनसे कहता है कि मुझे आप लोगों की जरूरत है। इसके बाद ग्रैंडमास्टर कहते हैं कि लिटिल सन, यदि मैं गलत नहीं हूं तो तुम 100 लेवल की गॉड रैंक के बारे में बात करने वाले हो, इस पर एम्परर सुबैंग कहता है कि टीचर आपका मतलब 100 रैंक से है, जिसके साथ ही टेंशन ट्राइडेंट और सी गॉड के बारे में बताता है और साथ में ये भी बताता है कि ही मैं सी गॉड का अगला सक्सेसर हूँ। अब मेरा सिर्फ 2 ही टेस्ट बचे हुए हैं और इनको कंप्लीट करने के बाद मैं सीधा गॉड बन जाऊंगा। अगर मैं गॉड बन गया तो मुझे हुहन एम्पायर ही नहीं बल्कि कोई भी नहीं रोक सकता। इतना सुनते ही सुबैंग हैरान हो जाता है और उनसे पूछता है कि टीचर क्या सच में इस दुनिया में गॉड मौजूद है। इस पर टेंशन बताता है कि इसे ज्यादा मत समझिए, गॉड भी एक ग्रैंड सोल मास्टर की तरह ही होता है, ये गॉड सिर्फ उनकी टाइटल है और जहां तक मुझे पता है कि कम से कम 3 गॉड इस दुनिया में मौजूद है। अगर गॉड अमर होता तो यहाँ पर सिर्फ उनका ही रूल्स चलता था। इस पर सुबैंग उसे दोबारा से पूछता है कि तो टीचर क्या आप बता सकते हो आखिर गॉड कितना पावरफुल हो सकता है। इस पर टेंशन उसे कुछ भी नहीं बताता और कहता है कि मुझे बस इतना ही पता है, अगर मैं गॉड बन सकता हूँ तो मुझे यकीन है मैं आपको जेली गेट से गुजरने में मदद कर सकता हूँ। इसके साथ ही सुबैंग बताता है कि टीचर एम्पायर सिर्फ आप पर निर्भर करता है, टीचर आप कब जाने वाले हो, अगर आपको कुछ चाहिए तो मुझे बता दीजिएगा। इस पर टेंशन कहता है कि अभी मेरी कंडीशन ठीक नहीं है, जब मैं ठीक हो जाऊंगा तब बता दूंगा, साथ ही मैं अपने दोस्तों के साथ जाने वाला हूँ। इतना कहते ही टेंशन अपने टेंट के तरफ जाने लगता है, जिसके साथ ही हम देखते हैं टांगहाओ, टांगशियो और ग्रैंड मास्टर इनके पीछे ही होते हैं। इसके साथ ही ग्रैंड मास्टर कुछ चिंता में टेंशन से पूछते हैं, लिटिल सन क्या तुम वास्तव में सी गॉड को इनहेरिटेंस करोगे? इस पर टेंशन कहता है हाँ, जिस पर टांगहाओ कहता है 100 रैंक तक पहुंचना आसान नहीं है, यहाँ तक कि तुम्हारे ग्रेट ग्रैंडफादर भी 100 लेवल को अचीव नहीं कर पाए थे, आखिर तुम्हारी एज कितना है और 8th test को देने में तुम्हें अभी भी 5 ईयर का टाइम है, तुम्हें और भी सीखने का जरूरत है। इस पर टेंशन उसे कहता है कि फादर आप चिंता मत कीजिएगा और मैं पहले ही 7th test को पास कर चुका हूँ। ये सुनकर टांगहाओ कुछ समझ जाता है और उनसे कहता है कि लेकिन फिर भी तुम्हें याद रखना होगा कि तुम मेरे बेटे हो और साथ ही तुम ग्रैंड मास्टर की एकमात्र डिसेबल हो। जिसके बाद हम देखते हैं कि इनके बीच एक इमोशनल सीन बनता है, जिसके साथ ही टेंशन अपनी फादर से पूछता है कि पापा आखिर आप कैसे गोल्डन क्रोकोडाइल को इतनी आसानी से हरा दिया। इस पर टांगशियो टांगहाओ से कहता है कि ब्रदर हमारे बेटे को उस टेक्निक को सिखाओ। इस पर टांगहाओ सिर हिलाता है, जिसके बाद ग्रैंड मास्टर हंसते हुए कहते हैं कि ठीक है तो मैं यहाँ से जा रहा हूँ। तभी टांगशियो उसे रोकते हैं और उनसे कहते हैं कि आपने टेंशन के लिए बहुत कुछ किया है, अगर आप नहीं होते तो टेंशन हमारे बीच नहीं रहता। इसके अलावा आज के बाद आप हमारी भाई की तरह हैं। तभी टेंशन ग्रैंड मास्टर से कहता है कि टीचर आपको क्लियर स्काई स्कूल के डिसेबल को टीच करना होगा। इसके बाद हम देखते हैं कि मास्टर और टांगशियो टेंट से बाहर आ जाते हैं। अब टेंट के अंदर टांगहाओ टैंशन को बताता है ये एक स्पेशल कल्टीवेशन मेथड है, और इसे जनरेशन से जनरेशन पास की जाती है। जब कोई 90 लेवल को ब्रेक थ्रू कर लेता है तो उसके पास क्लियर स्काई स्कूल का टाइटल होगा और ये क्लियर स्काई डोलू का रियल वर्जन है। ये कहकर वह रोने लगता है और बताता है कि इसको मुझे सिखाने के बाद बंद कर दिया गया है, अब ये हमारे परंपरा में जारी नहीं है। उस समय मुझे क्लियर स्काई स्कूल का वारिस टाइटल दिया था और मैंने भी उन्हें निराश नहीं किया। मैंने लगातार मेहनत करके एक के बाद एक लेवल को ब्रेक थ्रू करके इस पूरे डोलू कॉन्टिनेंट का सबसे यंग सोल मास्टर बन गया था और तुम तो मुझसे भी आगे निकले और तुम इतनी कम उम्र में ही सारे रिकॉर्ड को ही तोड़ डाला है। इसके लिए मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। मैं पहले तुम्हें अच्छा पिता नहीं बन पाया। और ऐसे ही बातें इनके बीच कुछ समय तक चलता है, जिसके बाद टांगहाओ बताता है कि यह एक्सक्लूसिव कल्टीवेशन टेक्निक इस जनरेशन में केवल एक ही को विरासत में मिल सकती है और इसे सुपर नेटिव कल्टीवेट के बिना नहीं कर सकते हैं, नहीं तो ये बहुत खतरनाक हो सकता है। इस एक्सक्लूसिव कल्टीवेशन टेक्निक को ग्रेट सुमेरु नाम से जाना जाता है। ये सुनकर टैंशन समझ जाता है और कहता है कि यह सब सोल रिंग्स में से है क्या? इस पर टांगहाओ कहता है कि नहीं, कुछ हद तक मेरे पावर सोल रिंग्स ली गई है और मेरे स्ट्रेंथ रिकवर होने के बाद अगर मेरे सामने क्वीन डोलू भी आ जाए तो वह भी मुझे नहीं हरा सकता। और इसी टेक्निक से मैं गोल्डन क्रोकोडाइल को बहुत गंभीर रूप से घायल कर दिया था। तुम इससे इसकी पावर का अंदाजा लगा सकते हो। जिसके साथ ही आगे टांगहाओ बताता है, लेकिन यह एबिलिटी इसको यूज करने वाले को भी बहुत भारी मात्रा में नुकसान पहुंचाता है और इसको सिर्फ इमरजेंसी टाइमिंग यूज किया जाता है, लेकिन तुम्हें ऐसे सहन करना होगा। इसके बाद एक बार हमारे ग्रेट ग्रैंडफादर ने कहा था, ये एबिलिटी हमारे लिए डिवाइन एबिलिटी के समान है। इतना कहकर टांगहाओ टैंशन को इस टेक्निक को सिखाने लगता है, जिसके साथ ही हम देखते हैं टेंशन इसकी अफेक्ट को महसूस करने लगता है। दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक भी जरूर कर देना।